जी हाँ, यहाँ पर दिल्ली सरकार की जीत होते हुए नजर आ रही है। Supreme Court ने अभी अभी एक फैसला जो है वो दिल्ली सरकार के फेवर में दिया है, जहाँ पर यह कहा गया कि जो एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसका अस्तित्व ही नहीं होगा अगर LG बाउंड नहीं होगा उनकी एडवाइस से। तो ये एक बहुत बड़ा एक डेवलपमेंट है जो कि kejriwal जी की सरकार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये हमारी मोदी सरकार यानी कि केंद्र सरकार के विरुद्ध जाता हुआ जजमेंट जो है वो दिखाई दे रहा है। हाउएवर आपको पता होना चाहिए कि जब भी हम बात करते हैं दिल्ली एज अ स्टेट की तो हमेशा ये टसल तो रहता ही है, बट अभी अभी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने एक जजमेंट जो है वो जारी करते हुए ये कहा है कि यस, दिल्ली के सरकार के पास पावर होगा to make laws on all the subject matters except three, except three. और वो क्या है थ्री, मैं आपसे जानना चाहूँगा और प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए कि वो कौन से सब्जेक्ट मैटर्स हैं जिसपे दिल्ली की सरकार कानून नहीं बना सकती। हाउएवर वो पावर किसके पास है, सेंटर की सरकार के लिए। तो आइए जल्दी से पहले देखते हैं कि पूरा का पूरा मसला क्या है। आपको यहां पर पांच अलग अलग जजेस के नाम जो है वो दिख रहे होंगे और बहुत ही सुंदर सी तस्वीर भी उनकी दिख रही है। ये बेसिकली वो जजेस हैं जो कि जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में इस बार बैठे हुए थे। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच क्या होती है सर? कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बेसिकली एक ऐसी बेंच होती है जिसमें पांच या उससे अधिक जजेस जो हैं वो बैठते हैं। एंड जब भी कभी ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बिठाई जाती है तो वो बिठाई जाती है एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैटर को डिस्कस करने के लिए। एंड इस समय क्या हो सकता है वो सब्जेक्ट मैटर? जी हां, वो सब्जेक्ट मैटर है डिस्प्यूट जो कि अराइज या रादर टसल जो कि अराइज होती है बार बार बिटवीन केंद्र सरकार और हमारी दिल्ली की सरकार। क्योंकि एक व्यक्ति है जिनका नाम है लेफ्टिनेंट गवर्नर, और लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो व्यक्ति जो है बार बार ऐसा कहा जाता है kejriwal जी के द्वारा कि ये थोड़े से बायस्ड हैं और इनके द्वारा हमारी कार्य प्रणाली पे दखल अंदाजी दी जाती है और चीजों को रोका जा रहा है, ये आरोप बार बार लगाए जाते रहे हैं। तो आइए जल्दी से देखते हैं कि पूरा का पूरा मसला क्या है। अभी अभी Supreme Court ने अभी अभी Supreme Court ने यूनानिमसली यूनानिमसली किसके फेवर में जजमेंट दिया है sir? In the favour of Delhi government. Delhi government के फेवर में जजमेंट देते हुए यह कहा कि जो आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स यानी कि ब्यूरोक्रेसी का ट्रांसफर या फिर उन पे कंट्रोल का पावर है वो भी किसके हाथों में होगा? जी हां, वो भी दिल्ली की सरकार के हाथों में होगा। एंड यहां पर बोला गया कि other than public order, police and land, बाकी सारे के सारे पावर्स दिल्ली सरकार के हाथ में होंगे। बस ये तीन सब्जेक्ट मैटर्स हैं जो कि दिल्ली की सरकार के हाथों में नहीं हो सकते। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे और जल्दी से देखते हैं कि आखिर अभी क्या कहा गया। सर यहां पे यह बोला गया है that lieutenant governor shall be bound by the decision of NCT, यानी कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो बाउंड होंगे by the aid and advice of the government of Delhi, क्योंकि ये जो गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली है ये कहीं ना कहीं एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है, ये डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है। एंड अगर इस डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को आप पावर ही नहीं देंगे तो फिर इस गवर्नमेंट का काम क्या हुआ? आखिर इसको रखा ही क्यों जा रहा है? आखिर हम इलेक्ट ही क्यों कर रहे हैं? फिर तो हमें लेजिस्लेटिव असेंबली को ही डिसॉल्व कर देना चाहिए और ऐसी लेजिस्लेटिव असेंबली ही नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर चूंकि हमारे यहां है, लेकिन अगर चूंकि संविधान में यह प्रावधान है, then sir then sir you have to give them power. आप ऐसा नहीं कह सकते कि there has to be a position but that position does not have a power, and that too that position is elected democratically. यानी लोगों ने उनको चुन के भेजा और आप उनको पावर ही नहीं देंगे तो फिर किस बात का सर वो पद आपको हटा देना चाहिए, डिसॉल्व कर देना चाहिए। लेकिन चूंकि आप नहीं कर रहे हो, लेकिन चूंकि वो हमारे संविधान में दिया गया है, इसीलिए ये पावर जो है दिल्ली की सरकार को दिया गया। एंड यहां पर जो पूरे के पूरे जजेस बैठे हुए थे इस बेंच में वो कौन थे? हमारे सीजेआई जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, यहां पर थे mister M R Shah, justice Krishna Murari, justice Hima Kohli और पी एस नरसिम्हा। ये पांच जजेस की बेंच जो है यहां पर बैठी हुई थी। अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये पूरा का पूरा मसला हमारी दिल्ली सरकार के जो है वो हमारे केंद्र की सरकार, सॉरी जो हमारे जो supreme court है उनके सामने आया कैसे, यानी कि सीजीआई के पास ये कैसे आया। तो आपको पता होना चाहिए कि ये पर्टिकुलर जजमेंट जो है पहले ही, या रादर इस पर्टिकुलर चीज पे पहले ही डिस्कशन हो चुका है। एंड जब डिस्कशन हुआ था उस समय स्प्लिट वर्डिक्ट आया था। स्प्लिट वर्डिक्ट यानी एक जज कुछ और कह रहे थे, दूसरे जज कुछ और कह रहे थे। एंड चूंकि ये स्प्लिट वर्डिक्ट था तो ऐसा जब भी सिनेरियो होता है तो वो केस ऑटोमेटिकली चला जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास। एंड then फिर chief justice of India decide करते हैं कि आखिर इस पर्टिकुलर केस में किस प्रकार की बेंच बिठाई जानी चाहिए। एंड तब जाके आर्टिकल 143, 145 क्लॉज 3 के अंतर्गत कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है उसका सेटअप किया गया। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच क्या होती है? कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच वो बेंच होती है जहां पे एटलीस्ट फाइव जजेस होते हैं। कितने जजेस? एटलीस्ट फाइव जजेस। जी, अब थोड़ा सा बैकग्राउंड पे जाना चाहेंगे और देखना चाहेंगे कि क्या पूरा सिनेरियो था। तो मैंने आपको बताया स्प्लिट वर्डिक्ट आया था एंड इसीलिए लार्जर बेंच के द्वारा इस चीज को डिसाइड करने की बात करी गई। जो स्प्लिट वर्डिक्ट आया था वहां पे जस्टिस भूषण थे, उनका यह कहना था कि दिल्ली सरकार के पास कोई भी पावर नहीं है over the administration of services, जैसे कि आईएएस आईपीएस की बात कर रहे हैं। वेराज जस्टिस सीकरी का कुछ और कहना था। जस्टिस सीकरी का कहना था कि सर ट्रांसफर पोस्टिंग अगर सेक्रेटरी लेवल की हो, एचओडी लेवल की हो, यानी इतने बड़े लेवल की हो, तो हम कंसिडर कर सकते हैं कि वो केंद्र की सरकार करे। बट अगर हम निचले लेवल की बात कर रहे हैं तो सर ये पावर होना चाहिए दिल्ली की गवर्नमेंट यानी कि चीफ मिनिस्टर और फिर LG को उनकी बात को मानना चाहिए। ठीक है जी। अब बात की जा रही है आगे कि 2018 में एक फाइव जजेस बेंच बैठी थी और ये फाइव जजेस बेंच किस चीज को एडजुडिकेट कर रही थी, sir there was a question relating to article number 239 AA of the constitution. जी हाँ, ये जो article number 239 AA of the constitution है, इसका जब यहां पर इंटरप्रिटेशन किया जा रहा था तब इस बेंच ने यह कहा था कि lieutenant governor is to act as per the aid and advice of the council of ministers. हर जगह एक्सेप्ट जहां पर उनको डिस्क्रिप्शन दिया गया है, हर जगह उनको एड एंड एडवाइस पे ही कार्य करना होगा। अब सवाल ये उठता है कि सर आखिर ये सेक्शन 239 है क्या? तो आपको पता होना चाहिए ये सेक्शन 239 जो है ये sixty ninth constitutional amendment act of the year 1991 के तहत ऐड किया गया। इसके अंतर्गत ये बोला गया कि जो यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली होगी, ये जो यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली होगी, इसके पास खुद का एक लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, लेजिस्लेटिव असेंबली होगी। एंड ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, this would be democratically elected, this would be democratically elected. And तब जाके ये बालकृष्णन कमेटी के कहने पे इस पर्टिकुलर अमेंडमेंट को किया गया था। ठीक है, अब आपको ये पता होना चाहिए कि इस प्रावधान के हिसाब से national capital region of Delhi जो है, जिसको हम एनसीटी दिल्ली बोलते हैं, सर इसमें एक एडमिनिस्ट्रेटर या फिर एक लेफ्टिनेंट गवर्नर होगा एंड साथ ही साथ एक लेजिस्लेटिव असेंबली होगी। एंड ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली होगी इसके पास पावर होगा कि ये जो स्टेट लिस्ट में दिए गए सब्जेक्ट मैटर हैं या फिर कॉन्करेंट लिस्ट में दिए गए सब्जेक्ट मैटर्स हैं, इन पे ये कानून बना सकती है, जैसे बाकी स्टेट्स की सरकार बना सकती है। हाउएवर तीन अलग अलग subject matters, land, public order and police, इन पे कानून बनाने का अधिकार दिल्ली की सरकार के पास नहीं है। Land, police and public order. ठीक है, सो I hope कि आपको ये पूरा का पूरा सिनेरियो समझ में आया होगा कि किस तरीके से दिल्ली की सरकार की अभी थोड़ी सी जीत हुई है। अब देखते हैं कि क्या kejriwal जी और ज्यादा बेहतर कर सकते हैं दिल्ली को, या फिर अभी भी ये कहेंगे कि हमारे को LG साहब काम करने नहीं दे रहे हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस बारे में जरूर हमें कमेंट करके बताएं। क्या लगता है कि क्या kejriwal साहब जो काम कर रहे हैं वो दिल्ली के लिए बेहतर है, या फिर अगर ये चीजें केंद्र के हाथों में होती तो वो ज्यादा बेहतर होती? तो इस चीज को कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। एंड खासकर तौर पे उन बच्चों के लिए जो कि क्लैट की तैयारी कर रहे हैं, आपको बता देते हैं सर एंड मैम, CLAT 2024 के लिए क्लासिक टू क्लासिक बैच जो है हमारा वो ऑलरेडी शुरू हो चुका है। एंड if in case आप दिल्ली में रह के दिल्ली से पढ़ाई करना चाहते हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी से या फिर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से, तो सीयूईटी पीजी का फॉर्म आपने भर ही दिया होगा, उसका भी बैच जो है वो क्लास हमारा जो सक्सेस 2.0 बैच है वो शुरू हो चुका है। इन दोनों बैचेस में मैक्सिमम डिस्काउंट अवेल करने के लिए आपको ये कोड का उपयोग करना पड़ेगा, that is Y692। How to use it या rather how to avail it, ये मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। आपको करना कुछ नहीं है, आपको जाना है Adda247 की वेबसाइट पे। जी हाँ, आपको जाना है Adda247 की वेबसाइट पे। जैसे ही आप Adda247 की वेबसाइट पे जाएंगे आपको यहां पर ऑल कोर्सेज लिखा दिखेगा। ऑल कोर्सेज पे क्लिक करिए एंड यहां पर क्लिक करने के बाद अंडर ग्रेड एंट्रेंस एग्जाम्स पे जाइए और लॉ एंट्रेंसेस पे जाइए। जैसे ही आप यहां जाओगे आप देख सकते हो CUET LLB। जी हाँ, CUET LLB पे आप क्लिक करोगे, यहां आपको सक्सेस 2.0 बैच दिख रहा है। This is the latest batch जो कि मई टेंथ से शुरू होने वाला है। ठीक है, आपको जाना है, इस पे क्लिक करना है एंड देन बाय नाउ के ऑप्शन पे जाना है। यहां पे you will get to see कि क्या-क्या इसके फीचर्स हैं। For example live interactive classes मिलेगी, रिकॉर्डेड सेशंस मिलेंगे, प्लस आपको देखने को मिलेगा 10 full length mock test and 40 section wise test. जी हाँ, 50 टेस्ट आप दे रहे होगे असली एग्जाम के पहले, तो सर हार की तो बात ही नहीं होती। यहाँ पे आपको जाना है सर बाय नाउ ऑप्शन पे क्लिक करना है, बाय नाउ ऑप्शन, और यहां जाने के बाद you have to apply one code which is known as Y692। जैसे ही आप ये कोड अप्लाई करोगे, ये प्राइस जो आपको इतना डिस्काउंटेड दिख रहा है ये और कम हो जाएगा and it will come down to 6440। यानी हमारे पोर्टल पे जो मैक्सिमम डिस्काउंट है वो आपको ये कोड Y692 लगाने से मिलेगा। तो अभी जाइए and get yourself a dedicated course जो कि आपकी तैयारी में और ज्यादा मदद करेगा। एंड सिमिलरली अगर आप CLAT की तैयारी कर रहे हो, so for that we have a dedicated batch जिसका नाम है क्लासिक बैच, और ये बैच के लिए भी आप ये कोड लगाइए, जो कोर्स 48,000 रुपीस का you will get in hardly 11,000 rupees and it will have 60 section test, section wise test and 20 full length mock test. तो इंतजार किस बात का, जाइए एंड अपनी तैयारी को एक नई उड़ान दीजिए। With this I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।